अला दोस्तों नमस्कार जैमाता दे मारे यूटूब चेनल पर आपता एक पर फिर से हार दिख स्वागता बहुत बहुत अविनंदन है और मैं आज शेरानी आज शुगर वाले भाई बैनों के लिए बहुत ही जब्रतस टोपिक लेकर आई हूँ आज मैं शुगर वालों को उर्चा और सपूर्ती देने वाले उपाई लेकर आई हूँ अक्षर मैंने देखा है कि कई शुगर वाले भाई बैन सुबस शेर को नहीं जा सकते क्योंकि उनका सरीर साथ नहीं देता उनका सरीर टूटा टूटा रहता है उनमें चलने की हिम्मत ही नहीं होती उन्हीं के लिए आज मैं बलेक कोफी लेकर आई हूँ वैसे तो इसे सभी शुगर वाले भाई बैन पी सकते हैं यह बहुती फैदे मंद होती है इसका कितनी मातरा में सेवन करें और कब करें यह बताऊंगी उससे पहले तमाम शुगर वाले भाई बैनों से विंती करती हूँ जैसा मैं हर बार करती हूँ कि मेरे भाई बैनों शेर जरूर करें 45 मिट सुपह, 45 मिट शैंपो और पानी बार बार पीए गर्मी का मोसा मैं पानी पीने से आपके दिल की धड़कन ठीक रहेगी आईए जानते हैं बलैक कोफी कैसे बनाए जिससे हमें उर्जा और सफूरती मिल सके यह उपाए कम से कम 30-40 शुगर वालों ने अजमाया है जिन से सुबह उठकर सेर पर नहीं जाया जाता था आज बैक कोफी के सेवन से सेर पर जाते हैं बलैक कोफी बनाना बिलकुल आसान है यह देखे उबला हो पानी लिदते हैं यह उबला हो पानी अब इसमें एक समच कोफी मिलाते हैं उसको अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं अगर आपका सरीर साथ नहीं देता तो आप सेर पर जाने से पांच मिन्ट पहले एक कप गुन गुनी बलैक कोफी का सेवन करें आप देखेंगे कि आपके सरीर में उर्जा और सपूर्थी आ गई है इसी परकार आप शाम को भी एक कप बलैक कोफी का सेवन करें बलैक कोफी के सेवन से आप दोनों समय सेर पर जा सकेंगे और साथ ही आपकी शुगर भी कंट्रोल रहेगी बलैक कोफी आपके सरीर का तुरंत उर्जा और सपूर्थी देती है धन्यवाद दोस्तों अगर वीडियो पसंद आयो इसे लाइक और सेर करना मत भूलिए जैमात अदि